Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो ध्यान दीजिएगा, Swati took a loan of rupees sixteen thousand against her insurance policy. तो Swati ने लोन लिया लिया है सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ का अगेंस्ट हर insurance policy. तो insurance policy means बीमा कराई होगी, तो उसी बीमा के अगेंस्ट मीन्स मतलब कि या तो कोई लेता है प्रॉपर्टी के अगेंस्ट लोन, या फिर insurance policy के अगेंस्ट, या फिर किस कोई मतलब प्रॉपर्टी आपके पास होनी चाहिए। तो एक तरह से insurance policy एक प्रॉपर्टी हुई, ठीक है, क्योंकि उसने खरीदी होगी पैसा दे करके एल आई सी से या किसी दूसरे लेंडर से, मतलब कोई जो insurance policy बेचते होंगे कंपनीज, उनसे खरीदी होगी। ओके, अब यहाँ पर दिया कि ये इस रेट पर ले ली है लोन, ठीक है, लोन लिए कितने रेट पर, twelve whole one point two percent, means इसको हम यदि राउंडिंग अप करेंगे तो twenty five point two percent, ठीक है, per annum, एक साल में इतना इंटरेस्ट लगेगा। अब यहाँ बोला है कि calculate the total compound interest, तो टोटल compound interest कितना होगा payable by Swati after three years. तो तीन साल के बाद कितना पे करेगी compound interest. यहाँ पर बोला नहीं है कि कंपाउंडेड ईयरली होगा या कंपाउंडेड हाफ ईयरली होगा या कंपाउंडेड क्वार्टरली होगा, कुछ नहीं बोलता है। तो आपको ये समझना चाहिए कि कंपाउंडेड ईयरली है यहाँ पर, तो तीन साल के लिए निकालना है। इस मीन्स हम एक साल का निकालेंगे तीन तीन बार, ठीक है, तीन बार निकालेंगे, फिर ऐड कर देंगे सबके सिंपल इंटरेस्ट। तो यहाँ पर फॉर द फर्स्ट ईयर लिख सकते हैं, यहाँ पर for the first year, for the first year P जो प्रिंसिपल होगा वो आपका सिक्सटीन थाउजेंड होगा, and rate of interest will be, यहाँ पर सॉल्व कर लीजिए, बारह दूनी चौबीस, एक पच्चीस, twenty five upon twenty five upon two percent, ठीक है। Okay, and time is, time is one year, ठीक है, यहाँ पर कुछ बोला नहीं है क्वार्टरली या कुछ भी है ना, इसीलिए क्या करेंगे यहाँ पर कि time is equal to one year ले लेंगे यहाँ पर, करेक्ट है ये बिल्कुल। ओके, अब निकालेंगे हम simple interest for the first year, simple interest P R T upon hundred, तो पी हो जाएगा sixteen thousand into rate is twenty five upon two into one whole upon hundred. तो यहाँ पर जो टू है वो नीचे आ सकता है, ठीक है। ओके, तो ये लिख सकते हैं हम सिक्स जीरो कैंसिल हो गया यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। और ये जो टू आया था नीचे वो टू इंटू वन और टू एट जा एट्टी हो जाएगा ये। तो ट्वेंटी फाइव एट जा यदि सॉल्व करेंगे तो ट्वेंटी फाइव एट जा होता है टू हंड्रेड, ठीक है, और एक जीरो यहाँ पर है टू थाउजेंड, मीन्स जो सिंपल इंटरेस्ट निकल गया for the first year is two thousand. So हम निकालेंगे फॉर द सेकेंड ईयर, अब जो है फॉर द सेकेंड ईयर हम लोग प्रिंसिपल यूज करेंगे, 16,000 में ऐड कर देंगे 2,000, ठीक है, तो आपका आ जाएगा 18,000। उसके बाद से रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको पता ही है, twenty five upon two percent, मतलब twelve whole one upon two percent, and time is the second year, तो दूसरा साल के लिए निकाल रहे हैं तो वो भी तो एक ही साल है, तो वन ही यूज करेंगे यहाँ पर भी। सो सिंपल इंटरेस्ट क्या हो जाएगा, simple interest is equal to P R T upon hundred use करेंगे। पी आपका होगा 18,000, तो यहाँ पर यूज कर लेंगे 18,000 इंटू ट्वेंटी फाइव अपन टू, तो ट्वेंटी फाइव जो टू है वो नीचे आ जाएगा ऑलरेडी, तो 200 हो जाएगा ये, मल्टीप्लाइड बाई ऊपर आएगा 1। ओके, जीरो जीरो कैंसिल हो गया यहाँ पर। ओके, अब 2 से यहाँ कैंसिल कर लेंगे तो टू वन जा टू एंड टू नाइन जा एटीन, नाइन्टी हो गया यहाँ। ट्वेंटी फाइव नाइन जा होता है 225, और ये एक जीरो भी है तो यहाँ जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो सेकेंड ईयर का जो इंटरेस्ट निकल गया वो निकल गया two thousand two hundred fifty rupees. Now for the third year, for the last year या third year, for the last year कर लेते हैं, लास्ट ईयर पी क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल हो जाएगा देखिए 18,000 में ये two thousand two hundred fifty add कर देंगे, 18,000 plus fifty multiplied by twenty five, नीचे कर लेते हैं 2 और नीचे 100 भी है तो 200 हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड, सॉरी 1। यहाँ पर एक जीरो कैंसिल हो गया, यहाँ पे हो गया, और फाइव फोर जा ट्वेंटी एंड फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। सो ओके, अब यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लीजिए पहले, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव का फाइव, फाइव टू जा टेन एंड टू ट्वेल्व का टू, वन करीब ओवर, फाइव जीरो जीरो तो वन हो जाएगा यहाँ पर, और फाइव टू जा ten, two thousand one twenty five upon four. So four से यदि कैंसिल आउट करते हैं तो डेसिमल में आ जाएगा कुछ, टू ट्वेंटी वन, फोर फाइव जा ट्वेंटी, वन ट्वेल्व हो गया, फोर थ्री जा ट्वेल्व एंड फोर वन जा फोर पॉइंट टू फाइव, ठीक है। तो इतना रुपीज आ गया फॉर द थर्ड ईयर। तो हमारा निकालना है क्या, compound interest बस निकालना है। तो compound interest जब निकालना है तो केवल देखिए फर्स्ट ईयर में कितना आया था सिंपल इंटरेस्ट, सेकेंड ईयर में कितना आया था सिंपल इंटरेस्ट, और ये जो थर्ड ईयर में जो आया था, इन तीनों को यदि ऐड कर देंगे तो that will be the compound interest. तो हम यहाँ डायरेक्टली बस सिंपली कर लेंगे C I for 3 years is equal to first year का है आपका 2000 plus 2250 plus 2531.25। So इनको ऐड यदि करते हैं तो मिलेगा हमें 0.25, इसको से 1 यहाँ पे हो जाएगा 358, Five two seven and two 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 six, six thousand seven hundred eighty one point two five rupees. So this will be your total compound interest. देखिए यहाँ पर मैंने केवल सिंपल इंटरेस्ट को ऐड कर लिया, तीनों साल का अलग अलग जो निकाला था हमने सिंपल इंटरेस्ट, उन तीनों को ऐड कर लिया तो निकल गया हमारा compound interest. यदि आप चाहते तो ऐसा भी कर सकते थे, यहाँ पर लास्ट में आप निकाल लेते अमाउंट, अमाउंट निकालने के बाद जो पहला प्रिंसिपल था 16,000 उसमें से माइनस कर देते तो आपको निकल जाता सिंपल, अ, Compound Interest. यदि आपको ये कॉन्सेप्ट समझना है तो आप, अ, क्वेश्चन नंबर 5 देख सकते हैं। ओके, तो आई होप कि आपको समझ में आ चुका होगा, डेफिनेटली आ चुका होगा। You are brilliant. Thank you so much for watching, bye.